हेलो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूटूब चैनल को और नए वीडियो की जानकारी के लिए इस घंटे को जरूर दबा लेजिए नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल फ्री एजुकेशन में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम मद्द प्रदेश के प्रिथम व्यफ्तफ्त के बारे में चर्चा करने वाले हैं दोस्तो हर एक्जाम में दो से तीन कॉस्चन इस टॉपिक के उपर पूछे जाते हैं तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं मद्द प्रदेश के पिर्थम मुख मंत्री पंडित स्री रवी संकर सुकल जी थे इनका जन्म सागर जिले में हुआ था दोस्तो हमें यह बात हमेशा याद रखना है कि जो भी मद्दप्रदेश की महान हसती है उसका जन्म इस्थान मीस किस जिले में वह पैदा हुआ था यह चीज याद रखना है कि दोस्तो एक व्याप्म का पैटर्न बन गया है कि ऐसे कॉस्टन हमेशा पूछ रहा है कि फलाने महिला मुखमंत्री की तो प्रतम महिला मुखमंत्री हमारी थी उमा भारती इनका जन्म जो है टीकमगर्जिले में हुआ था प्रतम गैर कांग्रेसी मुखमंत्री हमारे थे वीरिंद्र कुमार सकलेचा प्रतम दलित मुखमंत्री राजा इनरेस चंद्र साहजी थे योजना आयोग के प्रतम अध्यक्ष प्रकास चंद सेठी थे योजना आयोग ने होता यह प्रदेश लेबल पर कहला था योजना मंडल मतलब योजना मंडल के प्रतम अध्यक्ष कों थे प्रकास चंद सेठी और दोस्तो एक बात आपको हमेशा याद रखना है योजना मंडल के अध् तो मजद्य प्रदेश में यूजना मंड़ की स्थापना 1972 में हुई थी और उस समय 1972 में मुखमंत्री कौन थे प्रकासचंद 60 छेट थी इसलिए यूजना मंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन है प्रकासचंद 60 और योजना मंडल के यहाँ पर उपाध्यक्ष प्रिथम थे दया संकर नाग जी अब दोस्तों आपको हमें कमेंट करके बताना हैं कि वर्तमान में देश इस तर पर योजना मंडल का अध्यक्ष कौन है और योजना आयुक का उपाध्यक्ष कौन है हम बात करते हैं प्रिथम राजपाल की तो प्रिथम राजपाल हमारे थे बी पट्टा भी सीता रमया यदि हम बात करें प्रिथम महिला राजपाल की तो प्रिथम महिला राजपाल थी हमारी सरला ग्रेवाल यदि हम बात करें प्रथम आदिवासी महिला राजपाल ये हमारे थी और्मलास लेकिन दोस्तों यहाँ पर कनफ्यूस नहीं होना है और्मलास जो थी वो MP से थी लेकिन यह राजपाल कहां की वनी हिमानचल की हिमानचल प्रदेश की यह राजपाल वनी थी यह मद्द प्रदेश के राय गड़ जले से थी उस समय 1946 में क्या था कि इनका जैन्म हुआ था 1946 में आप तो ये 36 गड़ में पहुँच गया है लेकिन उस समय कहा था यहां पर लखा और यहां पर लखा है नात क्या होता है दोस्तों जब कोई व्यक्ति क्या होता है हमारे विपक्ष में जाने लगता है तो हम उसको हमेशा नात पहनाने की कोशिस करते हैं इस प्रकास हमें इसको याद रख सकते हैं विपक्ष के नेता कौन थी नात मतलब विस्वनात तामसकर प्रथम महिला विपक्ष की नेता कौन थी जमुना दे सकती है महिला जो कैसा हो यमना के जैसा इसका प्रवाय हो वही जा सकती है दोस्तों तो यमना को हम जमना भी बोलते हैं ठीक है दोस्तों याद करने के लिए हम सोच सकते हैं कि प्रथम महिला विपक्ष की नेता वही हो सकती है जिसका जमना जी के जैसा क्या हो प्रवाय हो ठीक एम हदायत उल्ला मतलब मुहम्मद हदायत उल्ला प्रथम महिला मुख ने आदिस हमारी थी सरोजनी सक्सेना मुख सचयो जो है हमारे थे एच एस कामत महिला मुख सचयो थी हमारी निर्मला वुच प्रथम महिला IPS officer यह थी हमारी आसा गोपालन जो की भोपाल से बिलाउं करती थी दोस्तो आपको कमेट करके यह भी बताना है कि भारत की प्रथम IPS officer कौन थी नेश्ट है प्रथम पुलिस महान रिच्छक कौन थे बीजी घाटे यह 1956 से 1982 तक ही रहे क्या होता है दोस्तो जो पुलिस का सबसे बड़ा पद होता है उसको हम बोलते हैं महान रिच्छक लेकिन दोस्तो यह 1956 से 1982 तक ही चला फिर इस महान रिच्छक पद का नाम बदल के महान देशक कर दिया गया जिसको हम बरतमान में बोलते हैं डी जी पी वो थे हमारे प्रतम प्रतम डी जी पी थे पी वी दुवे यह 1982 में बने थे क्योंकि पहले इसका नाम क्या होता था पुलिस महान रिच्छक फिर 1982 में इसका नाम बदल के कर दिया गया पुलिस महान देशक मतलब डी जी पी तो फिर हमारे पी वी दुवे जो हैं प्रतम महान देशक हुए 1982 में अब दोस्तों आपको बताना है कि बरतमान में पुलिस महाने दिशक मींस डी जी पी कौन है चलिए हम बात करते हैं प्रिथम महादी वक्ता तो प्रिथम महादी वक्ता थे हमारे स्री एम अधिकारी जी नेश्ट बात करते हैं वित आयुक के प्रिथम अध्यक्ष हमारे थे सीतला सहाय जी निर्वाचन प्रिथम निर्वाचन आयुक के अध्यक्ष हमारे थे एन वी लोहानी जी प्रिथम सूचना आयुक के अध्यक्ष थे हमारे टी एन स्री वास्ताव प्रथम लोकायोक्त हमारे थे PV दीक्षित प्रथम उप लोकायोक्त थे हमारे आरजे भावे नैस्ट है PSC मतलब लोकसिवा आयोक के अध्यक्ष थे हमारे प्रथम PV रेडी जी दोस्तों इसको हम कैसे याद रख सकते हैं जब भी PSC की हम परिक्षा देते हैं तो उसके लिए हम कह रहते हैं हम इसा रेडी रहते हैं रेडी मींस तैयार रहते हैं तो PSC के प्रथम अध्यक्ष थे हमारे PB रेडी जी दोस्तों एक बात और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इनके बरतमान अध्यक्ष कौन है यह भी आपको याद रखना है क्योंकि यह चीज भी एक्जाम में अकसर कर पूछे जाती है जैसे पित्तायो की बरतमान अध्यक्ष निरवाचनायो की बरतमान अध्यक्ष इस प्रकार से इन सभी चीजों के हमें बरतमान अध्यक्ष भी याद रखना है चलिए पिर्थम किन्नर विधायक थी हमारी सबनम मौसी जो की सोहागपर के सहडोल जिले से वनी थी नैश्ट है हमारा पिर्थम किन्नर महापौर पिर्थम किन्नर मौर थी हमारी कमला जान जो की कटनी जिले से वनी हुई थी थेंक्यू दोस्तो दोस्तो यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगाओ तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वेल आइकन को जरूर दबा लें इससे कि आपको क्या होगा हमारा हर वीडियो का नोटिस्फिकिसन मिलता रहेगा तता वीडियो को लाइक करने के साथ साथ आपने मेत्रों तक इसे सेर जरूर कीजिए ठैंक यू दोस्तो धन्वार